मैं ऐसे लोगों को टीन रहा हूं जो जिन्दा अंगरेजों को अकलेजा भाण के खाजाएं निस्सो बारा तक हम इंको मार मार के भागा देंगे या इनको मारते मारते मर जाएंगे रंदीप उड़ा की फिलम बीर सवरकर को आजने माघरों में 24 बा दिन चल रहा है तो आज किस विडियो में हम आपको बीर सवरकर के 24 दिनों के बॉक्स ओपिस और वल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में बताने वाले हैं यानि इस फिलम ने इंडिया से अब तक कितना कलेक्शन किया है वही इस फिलम की दुनिया वर्ष से कितनी कमाई हो चुकी है हम आपको इस विडियो में बताने वाले हैं इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस विडियो को अन तक जुरूर देखें वही अगर आप रंदीप उड़ा को एक अच्छा भी निता मानते हो तो इस विडियो को दिल से लाइक अब दें और वही अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें आपको बता दे रंदीप उड़ा के डिरेक्शन में बनी फिलम बीर सवरकर जिसका बजट लगबग 20 करोड का है ये एक बाइग्राफी और ड्रामा फिलम है जिसकी टाइम डुवेशन दो घंटे 58 मिनट की है तो वही इस फिलम को अनंत पंडित और संदीप सिंग ने परडिउस किया है इस फिलम में रंदीप उड़ा के अलावा अंकीता लोखंडे भी मुख्य किरदार में है अब बात करें कलेक्शन की तो आख को बता दें बीच सभरकर ने जहां अपने पहले दिन इंडिया से 1.10.000.000 का नेट कलेक्शन किया है वही इस फिलम का पहले दिन का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1.80.000.000 का रहा है दूसरे दिन फिलम ने इंडिया से 2 करोड 25 लाग की नेट कमाई की है वही इस फिलम का दो दिनों का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 5 करोड 5 लाग का रहा है 22 दिन फिलम ने इंडिया से 40 लाग की नेट कमाई की है 23 दिन फिलम ने इंडिया से 55 लाग का नेट कलेक्शन किया है आप बात करें आज की यानि 24 दिन की तो आपको बता दें फिलम आज इंडिया से लगबग 60 लाग का नेट कलेक्शन कर रही है इसलिए पहले 24 दिनों में फिलम जा इंडिया से 24 क्रोड 60 लाग का नेट कारोबार कर रही है भई इसकी दुनिया भर से कमाई 33 क्रोड 80 लाग की हो रही है तो दोस्तों वीर सवरकर फिलम आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं